ये छोटे बच्चे हैं, नेपाल के, लेहो सब सेल्फी खीचा रहे हैं, आउ इदर आ, ओ बच्ची, इदर आ, जब देखो, फोटो खीच रहे हैं, चल रहे हैं, ओके बाइब 8 घंटे चले हैं, पहाड पे अभी लगभर नकुस्तो हम लोगो को 15 से 16 घंटे और पहाड पे हैं, साथ में पूरी पब्लिक साथ में हैं, चल रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, और देखेंगे कितने दूर तक है, जाना तो है ही, चलना पड़ेगा, देखिए यहाँ पहार नीचे, बहुत नीचे बादलों से लगभर बराबर आ किते हैं, चलो, सफर जारी है, अभी बहु बहुत लंबा सफर है, पर तो कखिन है, पर चल रहे हैं, देखते हैं, साथ में पूरी पब्लिक साथ में है, सफर जारी है, अभी बहुत लंबा सफर है, देखिए, टाप फ्लोर पे पहुँच चुके हैं, और यहाँ से सिटी दिख रही, आठ घंटे लगे टाप फ्लोर प एकदम उपर से लोग बाद लोग में उपर आ चुके हैं जैसा कि मैंने बताया था पहले ही और वो सिटी दिख रहा है और कुछ ऐसा भीव है इधर का जो मिन की है अभी देख दीजिए ऐसा भीव है ये पहाड इसको दुधिया पहाड बोलते हैं ऐसा लग रहा है वाइट मा मार्बल वो बनता है अब लोगों को दिखा रहे है थोड़ा जूम करके और यह देखिए यह वाइट मार्बल का पत्थर है इसको दुधिया पहाड के नाम से लोग जाते हैं अब तो रोड रोड आ रहे थे यह देखिए रोड रोड लेकिन आप सार्ड कट में कुछ है क्लैम्बिंग हो रहा है जैसा कि मौंटेन पर होता है अब देखो यहां का रास्ता कुछ ऐसा ही सार्ड कट में देखो यह कुछ है स्पेसल टाइप की जड़ी बूठी है वह ताइप का पेड़ दिख रहा है बैक कैमरे से दिखाते हैं बैक कैमरे से दिखिए यह छोटा- चम्यली का फूल बोलते हिंदी में और यह स्पेसल मौंटन क्लाइमिंग चलते हैं वही तो बहुत दूर का सफर है सब लोग जा रहे हैं और एकदम इसा दिख रहा है पहाड आउटर पहाड देखिए बादलो और पहाडो का मिलन आप लोगों को दिख रहा होगा यह दस घंटे बाद दस घंटे के सफर पूरा होने के बाद पूरे इतनी अब लोग पुब्लिक थी अभी पहुंचे हैं और यहां पर नास्का होगा भूजन होगा फिर उसके बाद आगे बढ़ते है लोग मजा लेते हुए हूए जाते हुए फुछ नास्ता पानी करते हुए चलिंगे और भाइस ने बोला कि नास्ता उसा कर लेते एक मजा अ रहा है सबको और इनका बीक्राय अबना और अग्डम अ फिर हा न्यूदार होगा जोए दोनों का संगम बड़ा ही सुहाना लग रहा है कैमरे में तो इतना सही नहीं दिखर पा रहा है जहां तक मैं जान सकता हूं बट रियल व्यू कुछ अलग ही ताइब का दिख रहा है ऐसा लग रहा है कि स्वर्ग में राउंड कर रहे हैं इस समय और यह हमारी गईया जिसके हम लोग गवाता बोलते हैं अपने अहां लोग यहां पे खाने पिने रहें और यह कुछ नकडिया का के रखने हैं इस साइड में देखिए पहाड लिख लिख रहा है बढ़िया कि हमारे भईया जी दौड़ दौड़ के हुए आ रहे हैं उधर चले क्या बनाने बाद रहे हैं पहाड़ी हो सही तरीके से फिर उसके बाद टेल में डालेंगी तयार हो जाएगा बटूरा उसके बाद छोले के साथ यह देखिए कुछ ऐसे बंढ़ा है अब यह देखों आ गया परिया पूल गया है अब यह फोले के साथ प्वेट के अंदर जाएगा और कुछ यह इसके जो सौप में हो इनके लिए इस मिसल रखा हुआ है अंटिके इस सौप पे यह बन गया भी रेडी हो गया इसी अब बटूरा तयार हो गया अब इनको दोलों छोले और उसके लिए इस मिसल है जो लेग मास्ता कर लेते हैं फिर इसके बाद देखते हैं इस सब लोगों का अच्बाद का अच्छा लग रहा है अर्याग तुग किदर किदर घुमार आ रहे हैं हमको किदर किदर घुमाता है तुग अरे हम सब खीच रहे हैं, किदर किदर खीच आएगा, खीचते खीचते में परिशान हो गया है, ए चल खीच ले बाबा मेरे फोटो, फोटो किस बाबा, फोटो, ए बाबू, देख, यह हमार मार्केट होए, यह देखिये, टाइटाइनिक पोज बनाई रही है, यह सेल्फी प यह देखो, यह कुछ एस्पिसल फीचर है, पीछे भी पहाड दिख रहा है, और मेरे आगे भी जो देख सकते हैं, मेरे पीछे पहाड और मेरे आगे जो लोग हैं, वो भी पहाड देख रही हैं, आप लोग, और सामने वो लोग खड़े हुए हैं, देखिए, कुछ एस्प दोनाने गए बद क्या हो गया अरे क्या घरीगा तूं आइन फिर्फिंट लेटाज यहीं यह क्या होता है ब्देश्ब कर टाना थुना मेरे क्या होते हैं खुशा है तो श्यां अचाने बदेश्ब करें कि यहां पर कुछ है इसा डाल के इस पे सो जाए बाइशन कुछ ज्यादा नहीं हो गया है मतलब कुछ भी अरबर तुम्हारी फीलिंग समझ रहे हैं कि तुम का कहना चाहते हैं भाई उसको ना फेको छोटे बच्चे को को डंस कर से डंस करो कि अभի हम लोग उस पहाड पे अभाद्र अभड़र पाहाड पे दीख रहा है नीचे जा रहे हैं नीचे आने के तो फिर चलते हैं और यहां पर देखिए अपनी गव माता जी यह देखिए वो खाई है और यहां यह एक इस्पेसल टाइप का दूप का पेड़े इसको बोलते हैं यह कुछ एस्पेसल टाइप का भी चल रहे हैं इसके पास में चलेंगे तो फिर इसको बनता है एक हम जो बोल रहे थे धूप का पेड़ जिससे हम लोग पूजा पाठ करते हैं जो बनता है न वो उसका पेड़ है और यह ऐसे रबर जैसे निकाला जाता है यह देख लीजिए यह सेम वैसे ही स्मेल भी है इसका यह देख लीजिए आप लोग जूम करके दिखा रहा हूं यह थोड़ा नीचे देखिए आप लोग गिरव है यह जो धूप का पेड़ है और उपर देखिए कुछ ऐसा जो आप लोग कभी देखेंगे किसी सौप में रखा एता है सोप इसकी लिए वो क्या पाइनेपल की तरह रहता है उसको पानी में रखने से वो सुकर जाता है उसके बाद उसको धूप में रखने से थोड़ा वो खिल जाता है तो वो भी इसका क्या बोलते है उसको फूल बोलते है इसका आप लोग देख सकते हैं यह होगा इसको बहुत अच्छी तरीके से किसी स्वाप में या सोप इसमें घर में रखा रहता है वही चीज है ना आप लोग देख लीजिए यह और उसका फूल जो है उसका पेड़ यह है जो आप लोग देख रहे हैं यह खराब हो चुका है क्या देखिए धूप यहां पे थो निदेञा है डिकले हैंट को कि दने परोग पर है यह ने पाल के पहाड़े पहाड़ा के ऊपर वही हैं शोटे शारे हूसा हुए और यह दिखिया ऐसा कुछ घर यहां का नजारा निपाल का छोटे छोटे पहारी घर जो है यह हम लोग बैठे हुए हैं यहां पे थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं इधर है और वो जो उपर दिख रहा है उस पे एक छोटी सी सौप है जहां पे आप लोगों को पानी पीने का और नमकिन बिस्किट कुछ भी खाने का हो उधर मिल जाता है और एस्पेसल लोगों के लिए एस्पेसल व्यवस्था भी रहती है उधर और दिखाते हैं कुछ गाउं मिलेंगे उधर से भी अवेर कराएंगे आप लोगों को यह स्लिप कर रहा है और हम लोग नीचे जा रहे है एक दम पानी से जैसा हो गया है और यह जैसा लग रहा कि गुफा वाना हुआ है पेड़ों का अंधेरा टाइब का दिख रहा है थोड़ा सा जो कि बाहर बहुत ही लाइटनी है बहुत ही स्लिप कर रहा है अभी आप लोगों को दूर से दिखा रहे थे यहां पे पहाडी जिसको हम लोग भुट्टा बोलते हैं हिंदी में और यहां का भुट्टा हम लोगों के हाँ एलो कलर का होता है यहां का भुट्टा वाइट कलर का होता है चलो अभी देखते हैं रास्ते में अगर मिलेगा तो फिर आप लोगों को इसमें से दिखाएंगे तो यह थोड़ा पहाडी बुट्टा है, आप लोगों को दिखा रहे थे, पहाडी बुट्टा, हम लोग पीपल की छाओ में थोड़ा ओक्सीजन ले रहे हैं, प्योर उसके बाद हम लोगों को नदी से पार होना होगा, और वो उपर है, सौप यहां से पानी पहाद होगा, उसके बाद नीचे जाएंगे, चरना है, उसको क्रास करके फिर आगे, देखो, एकदम हाड पहाडी रास्ता, एकदम खतरनाग पहाडी रास्ता, पहाड, पथरों को पूट-पूट बना हुआ है, एक पर इधर रखो, एक पर इधर रखो, उसके बाद चलो, देखो कैसा, दो पहाड क्रास करन के बार अब हम लोग कि तीसरे पहाड के क्रास करने के लिए जा रहे हैं और यहां पे रास्ते में पानी है इसलिए हमने सूज पहना था तो प्यांतों पो अमस्हार है और यह देखिए नेपाल में यह 파ाड के धान के खेती बहुत अच्छे से धान की खेती हो रही है और यहां पर जस्ट पास में जहरना है जहरने से ही पानी मिल जाता है खेती करने के लिए यहां पर तो हम लोग अभी जहरने के अंदर से क्रास होंगे लगभग वन किलो मेटर जाना है जहरने के अंदर से तो चलते हैं कहा कहा तक पानी मिलेगा और किधर किधर तक जाना है यह देखे धान की बहुत ही अच्छे तरीके से खेती की गए जैसे कि आप लोग उसी हिसाथ से हुआ है जैसे कि चाय की पत्ती की खेती होती है आप लोगों ने देखा होगा कहीं पर चाय की पत्ती की खेती होती है आपना सुन भरेख वाद अछे से नेचर से वह पयूंग सीर्प करते चे़ंग झाल घृओं बेखिए यह नीचे झरने का पाणी देर रहा है और बड़े सम्हाल की चर्ला पर रहे है असे लग रहा है बचा के चलना है कि अगर आप नजर हटी तो दुर घटना घटी ऐसा मामला है यहां पे पैर फिशल रहे हैं देखिए जंगलों के बीच में यह देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा है धरने के बीच में हम लोग आगे हैं वो तो जर्ना का एक स्ट्रोक आने का पहाडो के बीच से और अगे बढ़ो यहां सम्हाल के बढ़ा चलना पर रहा है क्योंकि फोर्स से पानी आ रहा है आप गिर सकते हो यह देखिए हम डिस्वैलेंस हो रहे हैं वो पहाडों के बीच से आ रहा है दिखिए बहुत ही अच्छा पानी है मुधू लेते हैं थोड़ा सा पीने लाए पानी पीने से भी अधेने से अच्छा लाइता है यसा आम लोगों करिशर का पानी रहता है इसेां रहे वहने लगतें हैं तो वह जबायां साइड से और बड़ा संभाल के चलना पड़ रहा है हम लोग चलो संभाल के चलो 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 बाबू यहां पर पानी नेचुरल है कोई भी मेंदद नहीं करना पड़ता है नेचुरली आ रहा है जरने से और इसको पीते हैं और पीते-पीते निकलते हैं भोग थंड़े खंड़े पानी में रिस्थ कर रहे हैं जोटी धरने का पानी है और जधरने का स्टेक दीछ आप लोग पहारों के बीच में यह सामने पहार बिग्रा एंगे यहां से प्रॉपर पानी मिल्क रहता है इससे ही यह रहना इकठे होके निजलता है तो यह नदी अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटा ने उस पर अपने जीजा जी फैक के मारो या फूपा जी मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए